में आपका दोस्त विकी और मेरे यूटिब चैनल में मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों मेरे पास है ये मोस्कीटो बैट जो की कुछ ठीक से काम नहीं कर रही है तो आज इसको हम लोग इस वीडियो में करेंगे रिपेर दोस्तों क्योंकि ये इसका इसका बहुत है इसमें इतना कुछ होता नहीं है तो अगर आपके पास थोड़ी सी भी टेकनिकल साउंड और आपको सुल्डरिंग आती होगी तो भी आप इसको आराम से रिपेर कर लोगे और इसका फॉल्ड जो है तो बहुत ही चोटा है जो मैं आपको बताऊंगा जो की काफी इजी है रिपेर करना तो नॉर्मली क्या होता है जब कभी भी हमारा बैट खारा हो जाता है तो हम लोग फेक देते है उसको और ये एंवरिमेंट के लिए अच्छा नहीं है तो हम लो उसको खोला था तो यहां पे मूव हो गई तो वह पता नहीं दिखेंगा या नहीं दिखेंगा क्योंकि तो चार्जिंग तो हो रही है दोस्तों देखिए अभी मैं इसको चालू कर देता हूं आपके सामने यह बटन इसका स्वीच ओन है और यह देखिए अभी यह अबाटरी है उसमें प्रडॉब्लम हो गया तो इसको बस बैटरी को आपको रिप्लेस करना है तो अमय आपको बता लेता हूँ कौन सी लगेगी पहले इसको खोल लेते हैं और बैटरी बेपैटरी हुए अई आच जोको इसको फ़ुपन किये खी तो इसको जिशुर्दयावर तो RB405 इसका जो model है वो है, 4V का इसका output है और 0.5A की इसकी rating है, ठीक है तो इसकी capacity 0.5A की है, दोस्तो इसमें 3-4 model आते है, तो कोई में 0.4A भी आता है, और किसी में 1A भी आता है, तो 1A की अपने लिए तो डबल चलेगा, मतलब ऐसे होता है, तो दोस्तो कोई भी चीज आप है, यह जो screw है, वो काफी deep है अंदर, ठीक है, तो करीब करीब इतना deep है, तो normal जो मेरे पास दुसरा वाला जो है, इतना कुछ काम का है नहीं, तो इसलिए मेरे पास यह package का, यह laptop repair का kit है, mobile laptop repair का kit, तो यह मैंने लिया था, इसकी भी link description box में है, तो यह देखिए, इसमें जो यह वाला जो अलग-अलग इसके आता है, देखिए, तो इसकी length भी बहुत जादा है, और यहाँ पर यह अटकता है तो जितनी आपको length चाहिए, उससे आप हो सकते हो, तो यह बहुत important tool है, यह अगर आपकी hobby है, तो आपके पास यह होना ही चाहिए, तो चलिए दोस्तों कर लेते हैं, इसको open, अभी बैटको अपन कर लिया है, यह देखिए इसका battery है, बैटको पर कोई rating दिया नहीं है, यह लेकिन यहाँ पर यह नंबर दिया हुआ है, तो यह नंबर का reference लेके, आप similar battery ले सकते हैं, लेकिन वो भी चल जाएगी, कोई issue नहीं है, 4 watt ही है, यहाँ पर इसका PCB है, और दोस्तों खोलने से पहले पूरा आपको इसको discharge कर देना है, और यह बटन आफ पर होना चाहिए, इ देखिये, same size की है, ठीक है, तो इसमें चल जाएगा, कोई-कोई दोस्तों BATS के अंदर है न, वो जो हमारे AA cell होते हैं, वो rechargeable cell वो लोग डालते हैं, और यह दोस्तों LED acetate की battery है, तो उसमें वो दूसरा वाला battery होता है, तो अगर वो वाला होगा, तो आपको वो replace करना है, इ तो यह मैं एक pro dip आपको देता हूँ, ताकि आपको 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 प्रॉब्लम ना हो, जो क्योंकि यह DC battery है, तो आपको यहाँ पर positive negative terminal मिलेगी, यह positive यहाँ पर, यह positive और यह negative, ठीक है, और इसमें भी same ऐसे ही है, यह देखिये, यह वाला positive, यह वाला negative, और positive wire है, यहाँ पर, इसके ओपर marking होगी, देखिये, यह जो part है यहाँ पर, यह positive लिखा हुआ है, तो positive यहाँ पर लगेगा, चलिए दोस्तों, इसको हटा लेंगे, यहाँ से हटाएंगे, यहाँ से हटाएंगे, यहाँ और यह जो हमारा, यह है, इसको solder कर लेंगे, उमनों, चलिए कर लेंगे, दोस्तों, soldering करने के लिए मेरे पास, यह soldering का set है, तो यह भी मैंने अमेजों से लिया आता, यह देखिये, हैपटेक कंपणी का है, यह कफी अच्छे से चल रहा है, तो इसमें एक soldering आयन मिला मुझे, यह soldering wire मिला, फिर यह desoldering kit जो आता है, वो मिला है, solder निकालने के लिए यह होता है, और उसके बाद में यह flux का paste भी मिला है, यह forcep मिला है, जिससे आप wire को अगरे hold कर सकते हो, और तो चलिए दोस्तों, इसको soldering कर लेते हैं, तो फ्रेंड अभी हम लोग ने इसको soldering कर दिया है, पॉजिटिव को positive के साथ, और negative को negative के साथ, अभी हम लोग इसको attach कर लेंगे, तो उसके बाद में हम लोग उसको बंद कर देंगे, ओके फिर चार्जिं कर लेंगे, तो एक च तो इस तरफ एक खाचा यहां पर भी ता, तो मैंने यहां पर इसको कट कर दिया, तब अभी यह थोड़ा सा क्रॉस बैटेगा, लेकिन एराम से इसके अंदर बैट जाएगा, तो यह थोड़ा सा जुगड मुझे करना पड़ा, चलिए दोस्तों इसको फिट कर लेते हैं, और देखते हैं कि कैसे काम करता है, दोस्तों पुरी तरह से लगा दिया है अभी, यहां पे लास्ट टूटा हुआ था, तो इसके वज़े से यह जुगड किया था मैंने, और प्लस यहां का जो स्क्रू है दोस्तों, इसका जो नीचे का होल्डिंग होता है, तो वो खराब ह उतना खराँ गया, तो इसके वाज ‫से यह जुगण हम लोग ने किया है, एक रसी से इसको बान लिया है चले दोस्तों, इसको लोग लगा लेते हैं, और देखते है छाजिंग होता है या नहीं तो इसको बैस्ट बच उपन कर लिया मैंने, और यह क्रॉस लगाते है इसे, तेक्ए लिए ओच आ नहीं पाल यह देखिए चारजिन हो रही है दोस्तों तो तो इसके वैजेसे यह आपको ब्लिंकिंग लग रहा है लेकिंग में ब्लिंक काफिज नहीं हो रहा है तो आप गभम घंटा चारज़करे पिर आम लोग टेस्टिंग कर लेंगे और बाद में इसको में कम से कम 8-10 गंटे फर्स चार्ज में चार्ज कर लूँगा ओके चलिए एक गंटे के बाद मिलते हैं और देखते ये कैसे परफॉर्म करता है दोस्तों अभी ये चार्जिंग एक घंटा अल्मोस्ट होने आया है आप देखिये लेकिन ये एक गंटे हम कर लेते हैं और देखिये इतना शॉट करने के बावजुद भी बैटरी उतरी नहीं है इसका मतलब ये ठीक ठाक काम कर रहा है और ये हमारा जो एक्सपरिमेंट है ये सक्सेस्पुल हो गया है तो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको helpful लगा होगा लाइक शेर सब्स्राइब टो मैं चैनल और जितने भी मैंने सामान इसमें यूज किया था उसका सबका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पहले कमेंट में हाइलाइटेड है वहां से आप देख सकते हो दोस्तों अगर आपके कुछ कुछ क्वेरी डाउट्स हो तो आप उ